Purvi Beauty and Fashion में आपका स्वागत है। मैं हूं उत्पल चौधरी। आज हम बात करेंगे अबॉर्शन के बाद इन लक्षणों को ना करें नज़रअंदाज, हो सकते हैं इंफेक्शन का संकेत। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। हर महिला के जीवन में प्रेगनेंसी एक सुखद पड़ाव होता है, लेकिन कुछ महिलाएं को प्रेगनेंसी में कुछ समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। कई बार कुछ महिलाओं को परेशानियों के कारण एबॉर्शन यानी कि गर्भपात कराना पड़ता है। गर्भपात के बाद महिलाओं के गर्भाशय अन्य अंगों में इन्फेक्शन का खतरा बढ़ जाता है। यदि इनको अनदेखा किया जाए तो महिलाओं को कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। इस दौरान महिलाओं का पेल्विक में दर्द, संभोग के समय दर्द, इन्फर्टिलिटी इनफर्टिलिटी और एक्टोपिक प्रेगनेंसी की समस्या हो सकती है। गर्भपात के बाद महिलाओं को मानसिक तौर पर सपोर्ट के साथ ही मेडिकल देखभाल की ज़रूरत होती है। गर्भपात के बाद महिलाओं को इन्फेक्शन का खतरा अधिक होता है। ऐसे में यदि सही देखभाल ना की जाए तो महिलाओं को गर्भाशय से संबंधित रोग होने का जोखिम बढ़ जाता है। गर्भपात के बाद महिलाओं को इन्फेक्शन होने का इन्फेक्शन होने पर ये लक्षण दिखाई देते हैं। डिस्चार्ज में तेज गंध आना। गर्भपात के बाद महिलाओं को तेज गंध युक्त डिस्चार्ज हो सकता है। महिलाओं में इस तरह का लक्षण सामान्य नहीं होता है। इस दौरान महिलाओं को तुरंत अपने डॉक्टर को गर्भाशय की जांच करानी चाहिए ताकि किसी भी तरह का संभावित संक्रमण को समय रहते दूर किया जा सके। दूसरा रीजन, बुखार आना। अगर महिला को गर्भपात के बाद 24 से 48 घंटों के बाद तेज बुखार आ गया है तो ऐसे में आपको तुरंत डॉक्टरी सलाह लेना चाहिए। यह लक्षण महिलाओं के संक्रमण की ओर संकेत करता है। इस दौरान महिलाओं का चेकअप कर उन्हें एंटीबायोटिक दवाएं दी जा सकती हैं। पीरियड्स का इनरेगुलर होना। गर्भपात व एबॉर्शन के बाद महिलाओं को संक्रमण होने की संभावना अधिक होती है। ऐसे में महिलाओं के पीरियड्स अनियमित हो सकते हैं। इस समय महिलाओं को पीरियड्स के दौरान होने वाला रक्तस्राव गहरे लाल रंग व मछली की दुर्गंध की तरह होता है। यह भी संक्रमण का एक संकेत माना जाता है। पीरियड्स में रक्तस्राव का अधिक होना।
गर्भपात के समय कुछ महिलाओं को संक्रमण के लक्षणों में पीरियड अनियमित तो कुछ को पीरियड के समय से अधिक रक्तस्राव की समस्या का सामना करना पड़ता है। पेट या पीठ में तेज दर्द होना। एबॉर्शन के बाद संक्रमण होने पर कुछ महिलाओं को पेट व पीठ में तेज दर्द का तेज दर्द की समस्या हो सकती है। दरअसल इस पेल्विक फ्लोर पर संवेदनशीलता बढ़ जाती है, जिसकी वजह से इस हिस्से पर संक्रमण का खतरा अधिक महसूस होता है। संक्रमण होने पर महिलाओं को पेट के निचले हिस्से और दर्द में, पीठ में हल्का दर्द महसूस हो सकता है। गर्भपात के बाद महिलाओं के प्राइवेट पार्ट की सफाई कर, कराई जाती है। यदि सफाई ना की जाए तो इसमें बैक्टीरिया और फंगस से प्राइवेट पार्ट में इन्फेक्शन हो सकता है। इसकी वजह से महिलाओं को जलन व सूजन की समस्या का सामना करना पड़ सकता है। गर्भपात के बाद इन्फेक्शन से कैसे बचाव करना चाहिए, ये मैं आपको बता रहा हूँ। गर्भपात के बाद इन्फेक्शन के खतरे से बचने के लिए महिलाओं को तुरंत डॉक्टर को दिखाना चाहिए। इस समय डॉक्टर महिलाओं को प्राइवेट पार्ट की हाइजीन पर विशेष ध्यान देने की सलाह देता है। साथ ही इन्फेक्शन से बचाव के लिए कुछ दवाएं दे सकते हैं। गर्भपात के कारण चार से आठ हफ्ता तक किसी भी तरह की सेक्स प्रतिक्रिया में शामिल ना होने की सलाह मैं आपको देता हूँ। इस दौरान सेक्स करने से गर्भाशय में इन्फेक्शन होने का संभावना बढ़ जाती है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं। धन्यवाद।